सर्वप्रथम आपसे अनुरोध है कि ऊपर दिख रहे क्यूआर को स्कैन करके हमें आप आर्थिक सहयोग करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। नमस्ते, मैं हूं संजय दीक्षित और आप देख रहे हैं दी Jaipur Dialogues. West Khalistan और ईस्ट खालिस्तान ये दो किंगडम्स हुआ करती हैं कनाडा में और इनको बहुत धक्का पहुंच रहा है। धक्का क्यों पहुंच रहा है वो हम आपको एक मिनट में बताते हैं। पहले ये भी बता दें कि वेस्ट खालिस्तान और ईस्ट खालिस्तान के अलावा एक पैन खालिस्तान की राजधानी हुआ करती है जिसको लंदन खालिस्तान भी कहते हैं। और लंदन खालिस्तान में बहुत बड़ा एक हादसा हो गया है खालिस्तानियों के साथ में। वो ये हुआ है कि वहाँ पर ऋषि सुनक नाम के एक हिंदू प्राइम मिनिस्टर ने 300 खाते खालिस्तानियों के जब्त कर दिए। जी हाँ, जब्त कर दिए हैं। और उसमें बताते हैं कि कम से कम नहीं तो वो 100 मिलियन डॉलर, कम से कम 100 मिलियन डॉलर बताए जा रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि 100 मिलियन पाउंड है उसके अंदर। इतनी संपत्ति उनकी जब्त कर दी गई है। तो उसमें सिख्स फॉर जस्टिस वाला वो अकाउंट भी है जिसका उपयोग करके पूरी दुनिया में रेफरेंडम कराए जाते थे। वैसे तो उनका एक अकाउंट कनाडा में भी है, एक अकाउंट यूएसए में भी है, लेकिन ये जो मेन अकाउंट था वो UK में था। और ऋषि सुनक ने आज बहुत बड़ा धक्का दिया है खालिस्तान को। खालिस्तान की जो ट्रेजरी थी उसको जब्त कर लिया है। अब आप जानते हैं कि ये जो खालिस्तान खालिस्तान नाम का जो खाली स्थान है, जो किन्हीं के दिमाग के फितूर में बसता है, उसके दो नोड्स हैं और वो कनडिस्तान में पाए जाते हैं। कनडिस्तान में एक स्थान है ब्रैम्पटन, ये टोरंटो नाम के शहर में पाया जाता है। ये ब्रैम्पटन जो है, इसका नाम जो है वो रखा गया है East Khalistan, kingdom of East Khalistan. और किंगडम ऑफ ईस्ट खालिस्तान ये कुछ सरफिरे चलाते हैं। किंगडम ऑफ ईस्ट खालिस्तान में थोड़ी सी दिक्कत भी है क्योंकि किंगडम ऑफ ईस्ट खालिस्तान में हिंदू भी बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। तो किंगडम ऑफ ईस्ट खालिस्तान में इस समय यह प्रयास चल रहा है कि वहाँ पर खालिस्तान का एक्सक्लूसिव एक राज्य स्थापित किया जाए और जिसमें केवल और केवल जो खालिस्तानी है उसके लिए झगड़ा चल रहा है कि भाई उसका जो है वो प्रेसिडेंट कौन होगा, क्योंकि बाकी गुरमीत सिंह जो है वो उसके मुख्य कंटेंडर्स हैं, लेकिन उनके लिए कहा जा रहा है कि भैया तुम जो है वेस्ट पाकिस्तान वेस्ट खालिस्तान के बंदे हो। वेस्ट खालिस्तान कहाँ पाया जाता है? वेस्ट खालिस्तान जो है वो वैंकूवर के सरे नाम के जो सबर्ब है वहाँ सरे में पाया जाता है, वो वेस्ट खालिस्तान है। ये वही सरे का गुरुद्वारा है जहाँ पर निज्जर साहब की क्या बताएँ उसको, निज्जर साहब को जहन्नुम रवाना किया गया था। अब निज्जर साहब के बारे में भाई अननोन गनमैन की बहुत बात आ रही थी। अब दिक्कत और ये हो गई, खालिस्तान के जो झटके पे झटके लगे, एक तरफ तो UK ने झटका लगा दिया, ऋषि सुनक ने झटका लगा दिया। और जो ऋषि सुनक को तो ये भी कहा जा सकता है कि भाई ऋषि सुनक जो है वो मोदी के प्रभाव में काम कर रहा है और मोदी का प्रभाव जो है आजकल पूरी दुनिया में जगह जगह पर छाया हुआ है। किसी ऋषि सुनक पर भी है, बताते हैं डोनाल्ड ट्रंप पर भी है। और एक तो आपको पता है मेलोनी जो है वो तो पूरी तरह से मोदीमय हो गई है, उसका नाम ही लोगों ने मेलोडी कर दिया है। तो इन कारणों से जो धक्का पहुंच रहा था उससे भी सबसे ज़्यादा धक्का जो है कब पहुंचता है? सबसे अधिक धक्का तब पहुंचता है जब आपका कोई अपना आपको धोखा दे दे। अब ये काम हो गया कनाडा में, जब उनके अपने ट्रूडो ने खालिस्तानियों को पूरी तरह से धोखा दे दिया। वो कैसे धोखा दिया आपको याद होगा कि ट्रूडो ने अपनी पार्लियामेंट में खड़े होकर वो हरदीप सिंह निज्जर एक हुआ करता था, उसकी हत्या का आरोप जो है वो भारत के ऊपर लगा दिया। अच्छा, वो भारत के ऊपर आरोप लगाया भी कैसे? वो हमारे जैसे यूट्यूबर्स की जो कयासबाजी थी उसको सुन सुनकर, मुझे नहीं पता था कि हम लोगों को इतना सुनता है ट्रूडो, तो ट्रूडो ने जो हमारी कयासबाजी थी अननोन गनमैन के मुतालिक, उसको सुन सुन के पार्लियामेंट में स्टेटमेंट तक दे डाला। लोग बताते हैं कि हमारी कयासबाजी जो चल रही थी और जिसमें हम हरदीप सिंह निज्जर को कह रहे थे कि भाई अननोन गनमैन, और अननोन गनमैन का आपको पता है कि अननोन गनमैन का सारा का सारा सेहरा आईएसआई ने रा के ऊपर बांधा हुआ था। अब आईएसआई जैसी प्रतिष्ठित एक संस्था की बात तो हम कैसे नकार सकते थे, इसलिए हम आईएसआई जैसी प्रतिष्ठित संस्था की बातों को सुनकर और जो बाकी ओपन सोर्स इंटेलिजेंस चल रही थी उसको लेकर हम बात कर रहे थे कि हाँ भाई निज्जर जो है वो भी अननोन गनमैन के साथ अननोन गनमैन के हाथों रुखसत हुआ है, और बाकी जो पाकिस्तान के जो सारे के सारे जो आतंकी हैं जो रुखसत हो रहे हैं वो भी अननोन गनमैन के साथ हो रहे हैं। इसलिए हो ना हो जो आईएसआई कह रही है उसको हम मान लेते हैं, इसमें भी कहीं ना कहीं रा की साजिश है। अब भाई हम तो प्योर ओपन सोर्स इंटेलिजेंस, कयासबाजी ये सब चल रहे थे, लेकिन क्या कनाडा और सीआईए को ये शोभा देता है कि हमसे इनपुट ले? हम पूरी जिंदगी सीआईए से और ये जो इंटेलिजेंस एजेंसीज बड़ी-बड़ी है पश्चिम की, एम आई फाइव है, अब इनकी भी कोई ए-, ए-, एजेंसी होगी कनाडा की, निश्चित रूप से कनाडा की, लेकिन उन्होंने हमारे इनपुट लेके और बता दिया किसको, टर्डो को, और टर्डो ने खड़े होकर पार्लियामेंट में बयान दे दिया। भारत से रिश्ते खराब हो गए, भारत ने उनके साथ जो ट्रेड पैक्ट कर रहा था वो कैंसिल कर दिया, भारत ने उनको घुटनों पे ला दिया। क्यों? क्योंकि जो 10 बिलियन डॉलर का वो रेवेन्यू बना रहे थे साल का भारतीय स्टूडेंट से, वो आधा हो गया। तो कंगाली में आटा गीला, ये होता है भाई। इस कहावत का भी भाई कोई न कोई सार तो है ही। एक तो बंदा कंगाल हो गया और आटा जो है उस पर पता चला कि ऊपर से पानी बरसा, वो आटा और गीला हो गया, वो अब आटा भी नहीं मार सकते, खाना भी नहीं बना सकते, जो था वो भी गया। तो ये हो गया है भाई कंगाली में आटा गीला। तो कंगाली में आटा गीला यूँ हुआ कि अब टर्डो साहब ने, टर्डो साहब ही कहा जाएगा क्योंकि उनकी जो रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस है उसने ये कह दिया कि भाई निज्जर की हत्या में किसी भी विदेशी देश का कोई हाथ नहीं है, किसी कहीं भी किसी और देश का कोई हाथ नहीं है। तो अब बताओ भाई, अब तो एक तरफ तो हमारे गुरपतवंत सिंह पन्नू जो है वो उनकी पन्नी उतर गई, दूसरी ओर जो टर्डो साहब हैं उनकी जो गंदी टर्ड है उसमें से और सड़ी बास आने लगी। अब लोग टर्डो से पूछ रहे हैं, खासतौर से जो इस समय जो लीडर है पॉलिएवर, जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, वो मुझे काफ़ी स्मार्ट बंदा लगता है। और वो स्मार्ट बंदा जो है इस समय खाट खड़ी कर रहा है और कह रहा है कि तुमने कैसे बिना किसी प्रूफ के, बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के इतनी बड़ी फॉरेन पॉलिसी ब्लंडर कर दी, जिसके कारण इकोनॉमी कनाडा की जो पहले से ही समस्या में थी वो पूरी तरह से बिखराव की स्थिति में आ गई। ये प्रश्न टर्डो से पूछे जा रहे हैं। और दूसरी ओर निज्जर भाई के जो भाईबंद थे सारे के सारे, जो उछल उछल के नारे लगा रहे थे और जो उछल उछल के भारत का नाम ले रहे थे, अब वो सब जो है वो इनको नहीं समझ में आ रहा है कि अपना मुंह कहाँ छुपाएं। कहीं मुंह छुपाने की अब जगह नहीं मिल रही है। लेकिन खैर मुंह छुपाने की ज़रूरत क्या है, जब आप बिल्कुल ही बेशर्म हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। तो इसलिए रोना पीटना मचा हुआ है कि भैया ये टर्डो ने हमको धोखा दे दिया और UK ने भी हमको धोखा दे दिया। पहली बात तो UK वालों ने सबसे बड़ा धोखा तो तब दिया जब ये कंजर्वेटिव पार्टी वहाँ की हुआ करती है, उसने ऋषि सुनक को चुन लिया। अब ऋषि सुनक को आप कुछ भी कहिए, ऋषि सुनक जो है वो पूरी तरह से वहाँ पर वहाँ पर ब्रिटेन के ही हित साधक हैं, वो कोई भारत का हित साधने नहीं बैठे वहाँ पे। ब्रिटेन, ब्रिटिश ब्रिटिश सिटीजन है, बॉर्न एंड ब्रॉट अप, यानी वो बॉर्न सिटीजन है, कोई नेचुरलाइज्ड नहीं है, बॉर्न सिटीजन है। और उनके जो पिता माता जो थे वो आए थे ईस्ट अफ्रीका से उठ के, तो ये ईस्ट अफ्रीका वाले जो ब्रिटिश सिटीजन थे, कॉमनवेल्थ सिटीजन्स, उनकी कैटेगरी में वो आते हैं। तो बहुत पुराने हैं, बहुत पुरानी उनकी जो है 1930-40 में ही शायद उनके परिवार वाले वहाँ पर आ गए थे, और बहुत लंबी हिस्ट्री है उनकी खैर वहाँ पे। अब एक और वाकया हो गया, वो वाकया हो गया कि ऋषि सुनक, देखिए आप जरा, लोग जो है वो कैसे दो और दो चार बनाते हैं। ये खालिस्तानी जो है ये कह रहे हैं कि भैया डील हो गई, इधर ऋषि सुनक ने खालिस्तान के अकाउंट सीज किए और उधर उनकी सासू माँ को राज्यसभा का सदस्य बना दिया। लो कर लो बात। अब जब कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज जो है इस स्तर तक पहुंच जाए तो आप समझ सकते हैं कि माहौल तो पूरी तरह से आतंकियों में आतंक का हो गया है। जो आतंकी हैं वो पूरी तरह से आतंकित हैं, वो कह रहे हैं कि भाई ये तो बहुत बुरा हुआ और हमको यह अंदाज़ा नहीं था कि भाई हमारे जो गुज्जू भाई हैं, यानी कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ये इस लेवल तक मांडवाली कर सकते हैं। अब खालिस्तानी जो है वो बहुत डरे हुए हैं, कह रहे हैं कि यार जब ये ऋषि सुनक के साथ ये हो गया तो ट्रंप के साथ क्या होगा। अब कल को कुशनर को मान लीजिए कोई भारत में कोई पदवी अदवी दे दी गई तो ट्रंप तो जो है वो तो बहुत ही इस मामले में इमोशनल बंदा है, क्या करेंगे। ऑस्ट्रेलिया में तो वैसे ही रास्ते बंद हो गए। तो खालिस्तानी जो हैं वो इस समय एक बहुत ही एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस से जूझ रहे हैं और उनको ये लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि उनके खाते जो हैं वो यूएस और कनाडा में भी बंद हो जाएं, क्योंकि अब टर्डो पर उनको विश्वास नहीं रहा है। टर्डो ने उनको बहुत बड़ा धोखा दे दिया है निज्जर वाले मामले में। पहले तो निज्जर वाले मामले में चढ़ाया, चढ़ा के उनको सबको एक्सपोज किया और एक्सपोज करने के बाद में चुपके से कह दिया कि नहीं, यहाँ कोई विदेशी हाथ नहीं है। खालिस्तान पैदा होने से पहले ही एक बुरे संकट में फंस गया है और जो पैदा होने का जो उसका रास्ता है वो गर्भ में ही ऐसा ना हो कि वो गर्भपात हो जाए। बड़ी दिक्कत है बेचारे खालिस्तानी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।